Hello friends, welcome to dear madam. TET preparation की सीरीज़ में हम कवर कर रहे हैं ईवीएस यानी एनवायरमेंटल स्टडीज़ का पोर्शन। इसमें हम उत्तर प्रदेश बेसिक परिषद की किताबों की स्टडी कर रहे हैं। इस सीरीज़ में हमने CLASS6 की बुक पृथ्वी और हमारा जीवन के सेवन चैप्टर्स कवर किए हैं। आज हम देखेंगे CHAPTER -8 जो है भारत का भौतिक स्वरूप यानी PHYSICALDIVISIONSOFINDIA। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पाठ आठ, भारत का भौतिक स्वरूप। भारत का भौतिक स्वरूप विविधतापूर्ण है। इन विविधताओं के आधार पर भारत के भौतिक स्वरूप को पांच भागों में बांटा गया है। पहला, उत्तर का पर्वतीय भाग, दूसरा, उत्तर का मैदानी भाग, तीसरा, थार का मारुस्थल, चौथा, दक्षिण का पठारी भाग और पांचवा, समुद्र तटीय मैदान एवं द्वीप समूह। फ्रेंड्स, इन फाइव पार्ट्स को हम वन बाय वन देखेंगे, लेकिन उसके पहले हम देख लेते हैं कि हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई थी। आज से करोड़ों वर्ष पूर्व हिमालय पर्वत की जगह पर टेथिस महासागर था। इस महासागर के उत्तर में अंगारा लैंड और दक्षिण में गोंडवाना लैंड नाम के दो भूभाग थे। इन दोनों भूभाग में से बहने वाली सारी नदियों का पानी टेथिस सागर में आकर गिरता था। पानी के साथ बहकर आया मलबा महासागर की तलहटी में लेयर बाय लेयर जमा होता गया। इंटरनल डिस्टर्बेंस की वजह से सागर की तलहटी में जमा हुआ जो मलबा था वो मोड़दार पर्वत के रूप में ऊपर उठता गया, जिसकी वजह से विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला हिमालय का निर्माण हुआ। चलिए अब हम देखते हैं इंडिया के फाइव फिजिकल डिविजन्स यानी पांच भौतिक स्वरूप के बारे में। सबसे पहला है उत्तर का पर्वतीय भाग, जिसे इंग्लिश में the GREATMOUNTAINSOFNORTH भी कहते हैं। भारत के उत्तरी सीमा पर एक विशाल पर्वत श्रृंखला जो कि पश्चिम के जम्मू कश्मीर से लेके पूरब में अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है। इसकी चौड़ाई पश्चिम में अधिक और पूरब में कम है। इसे हिमालय के नाम से जाना जाता है। हिमालय का अर्थ है हिम प्लस आलय, जिसका मतलब है बर्फ का घर। नॉर्थ के इन माउंटेन रेंजेस को चार पैरेलल सीरीज में बांटा गया है, जो कि है पहला ट्रांस हिमालय यानी हिमालय पार का क्षेत्र, यानी वो हिस्सा जो हिमालय से बाहर में आता है। दूसरा है हिमाद्री रेंज, तीसरा है हिमाचल रेंज और लास्ट यानी फोर्थ है हमारा Shivalik range. Friends, Himachal range को मध्य हिमालय या मिडिल हिमालयाज भी कहा जाता है। चलिए अब इन सारे रेंजेस को एक एक करके देख लेते हैं। इनका लोकेशन हम मैप में भी समझते चलेंगे साथ ही साथ में।
तो फ्रेंड्स, हिमालयास का सबसे पहला रेंज है ट्रांस हिमालय, जिसे हिमालय पार क्षेत्र भी कहते हैं। ये हिमालय पर्वत के उत्तर में स्थित है। इसमें मेनली कराकोरम, लद्दाख और कैलाश पर्वत श्रेणियाँ आती हैं। यहाँ की सबसे ऊँची पर्वत शिखर कराकोरम श्रेणी है, जिसपे इंडिया का सबसे हाईएस्ट पॉइंट के टू, जिसे गुडविन ऑस्टिन भी कहते हैं, इसी कराकोरम श्रेणी में आता है। के टू की ऊंचाई समुद्र तल से 8611 मीटर है। बाल्टोरो और सियाचिन जैसे हिमनद यानी ग्लेशियर्स इसी रेंज में पाए जाते हैं। चलिए अब हम देखते हैं हिमाद्री रेंज के बारे में। यह हिमालय की ट्रांस हिमालयास के बाद सबसे उत्तरी पर्वत श्रृंखला है। इसे वृहद हिमालय या हिमाद्री भी कहते हैं। इस श्रृंखला में विश्व के ऊँचे ऊँचे शिखर हैं। संसार का सबसे ऊँचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट इसी रेंज में आता है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई समुद्र तल से 8,848 मीटर है। गंगोत्री और यमुनोत्री ग्लेशियर यानी हिमनद इसी रेंज में पाए जाते हैं, जिससे गंगा और यमुना नदी निकलती है। चलिए अब देखते हैं हिमाचल श्रेणी के बारे में, जिसे मिडिल हिमालयास या मध्य हिमालय भी कहते हैं। यह हिमाद्री श्रृंखला के दक्षिण में स्थित श्रृंखला है। इस श्रृंखला में श्रीनगर, शिमला, कुल्लू, डलहौजी, नैनीताल, अल्मोड़ा, दार्जिलिंग जैसे टूरिस्ट स्पॉट आते हैं। पश्चिम में हिमाद्री और हिमाचल रेंज के बीच में कश्मीर की घाटी है। यहाँ की डल झील टूरिस्ट का सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है। चलिए अब देखते हैं शिवालिक रेंज के बारे में। शिवालिक श्रेणी को उप हिमालय भी कहते हैं। इस रेंज में सक्रिय घाटियाँ पाई जाती हैं, जिसे दून्स कहते हैं। देहरादून इसी का एक एग्जाम्पल है जो इस रेंज में पाया जाता है। चलिए अब देखते हैं हम इंडिया का दूसरा फिजिकल डिवीज़न, जिसे NORTHERNPLAINS या उत्तर का मैदानी भाग भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस टॉपिक में भाबर और तराई के बारे में समझ लेते हैं। हिमालय से उतरकर नदियां जब मैदान की तरफ आती हैं तो अपने साथ-साथ बड़े-बड़े बोल्डर, कंकड़, पत्थर जैसी चीज़ें भी साथ लाती हैं। नदियों द्वारा शिवालिक के सहारे 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ाई तक इन चीज़ों का डिपोजिशन होता है। इसे भाबर कहते हैं।
यहाँ पर नदियाँ पत्थरों, कंकड़ और बोल्डर के नीचे विलुप्त हो जाती है। आगे चलकर ये नदियाँ फिर से धरातल पर दिखाई देने लगती हैं। भाबर के सहारे एक नम और दलदली क्षेत्र का निर्माण हो जाता है, जिसे तराई कहते हैं। भाबर और तराई क्षेत्र जैव विविधता वाला क्षेत्र होता है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान इसी क्षेत्र में स्थित है। भाबर और तराई का क्षेत्र आगे जाकर भारत के विशाल मैदान में मिल जाता है। हिमालय के दक्षिण में भारत का विशाल मैदानी भाग स्थित है। यह विश्व का सबसे विस्तृत समतल मैदान है, जो लगभग 2400 किलोमीटर लंबाई में फैला हुआ है। इस मैदानी भाग का ढाल पश्चिम से पूरब की ओर है। यह मैदान सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्रा और इनकी सहायक नदियों द्वारा लाई गई उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी, जिसे एल्यूवियल सॉइल भी कहते हैं, से बनता है। नदी तंत्र के आधार पर इस मैदानी भाग को तीन हिस्से में बांटा गया है। पहला सिंधु नदी तंत्र, दूसरा गंगा नदी तंत्र और तीसरा ब्रह्मपुत्रा नदी तंत्र। फ्रेंड्स, नदी तंत्र किसी मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियों को मिलाकर बनता है। इंग्लिश में इसे रिवर्स एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज के नाम से जाना जाता है। तो चलिए एक एक करके हम सभी देखते हैं। पहला है सिंधु नदी तंत्र। सिंधु नदी तंत्र की मुख्य नदी सिंधु और उसकी सहायक नदियां यानी ट्रिब्यूटरीज हैं झेलम, चेनाब, सतलज, रावी और व्यास। ये नदी तंत्र जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब में फैली हुई है। सिंधु नदी का ओरिजिन या उद्गम स्थान तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट है। चलिए अब हम गंगा नदी तंत्र को देख लेते हैं। गंगा नदी तंत्र की मुख्य नदी गंगा और सहायक नदियां यानी ट्रिब्यूटरीज हैं यमुना, घाघरा, गंडक, गोमती, कोसी। गंगा नदी का उद्गम स्थान यानी ओरिजिन हिमालय में स्थित गंगोत्री हिमनद ग्लेशियर को माना जाता है, जो कि उत्तराखंड में पड़ता है। चलिए अब हम देख लेते हैं तीसरा नदी तंत्र, जो है ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र की मुख्य नदी है ब्रह्मपुत्र और इसकी सहायक नदियां हैं लोहित, दिबांग, तिस्ता। यह नदी तंत्र अरुणाचल प्रदेश से लेके असम तक में फैला हुआ है। ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र का ओरिजिन माना जाता है तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट ही।
फ्रेंड्स, ब्रह्मपुत्र नदी चीन, भारत और बांग्लादेश से होकर बहती है। इसे चीन में सांगपो और बांग्लादेश में मेघना या जमुना नाम से पुकारा जाता है। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा नाम से पुकारा जाता है। फ्रेंड्स, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से अब तक एग्जामिनेशंस में कई बार क्वेश्चंस बन चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं भारत का तीसरा भौतिक स्वरूप यानी फिजिकल डिवीजन, जो है थार का मारुस्थल, the great INDIANDESERT. Friends, ये डेजर्ट या मारुस्थल इंडिया के वेस्ट यानी पश्चिम भाग में स्थित है, जिसे थार का मारुस्थल या भारतीय मारुस्थल भी कहते हैं। ये इंडिया के NORTHERNPLAINS से लेके साउथ वेस्टर्न में अरावली माउंटेन से लेके पाकिस्तान के बॉर्डर तक फैला हुआ है। यह बहुत ही शुष्क, गर्म और रेतीला स्थल है। यहाँ पे वनस्पतियाँ बहुत ही कम मात्रा में पाई जाती हैं। यहाँ की मुख्य नदी है लूनी। फ्रेंड्स, यहाँ पर सांभर झील भी पाई जाती है, जिससे नमक का उत्पादन किया जाता है। चलिए अब देखते हैं हम भारत का चौथा भौतिक स्वरूप, दक्षिण का पठारी भाग। इसे सदर्न प्लेटो या the peninsular प्लेटो भी कहते हैं। उत्तर के विशाल मैदान तथा तटीय भागों के बीच में दक्षिण का पठार या प्रायद्वीपीय पठार स्थित है। यह पठार प्राचीन कठोर खेदार चट्टानों से यानी इग्निशियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स से बना है। फ्रेंड्स, प्लेटो या पठार धरातल यानी प्लेन का वह भाग होता है जो पर्वत से नीचे और मैदान से ऊंचा होता है, जिसका ऊपरी भाग सपाट हो, ढाल सामान्य हो तथा किनारों का ढाल तीव्र हो, उसे ही पठार या प्लेटो कहते हैं। हमारे दक्षिण का पठारी भाग त्रिभुजा आकार का है। इस क्षेत्र में कई पहाड़ी श्रृंखलाएं और घाटियां हैं, जैसे उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत, उत्तर में विंध्या और सतपुड़ा पर्वत तथा दक्षिण में पूर्वी और पश्चिमी घाट। दक्षिण के पठार को तीन मुख्य भागों में बांटा गया है। पहला मालवा का पठार, दूसरा छोटा नागपुर पठार और तीसरा दक्कन का पठार। तो चलिए इन तीनों को एक एक करके देखते हैं। पहला है मालवा का पठार। दक्षिण के पठार के पश्चिमी भाग में मालवा का पठार है। यह पठार उत्तर की ओर ढालदार है और अंततः उत्तर के मैदान में जाकर मिल जाता है। यमुना नदी की कुछ सहायक नदियां जैसे चंबल और बेतवा का उद्गम स्थान इसी पठार से है। दूसरा है छोटा नागपुर पठार।
दक्षिण के पठार के उत्तर पूर्व भाग में छोटा नागपुर पठार स्थित है। यह क्षेत्र लोहा और कोयले जैसे खनिजों से समृद्ध है। अब देखते हैं दक्कन का पठार, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यह पठार विंध्या और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाओं के दक्षिण में पड़ता है। इसकी ढाल पश्चिम से पूरब दिशा की ओर है। यहाँ अनेक नदियाँ बहती हैं, जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। ये नदियाँ अपने जल को बंगाल की खाड़ी में विसर्जित करती हैं। वहीं नर्मदा और तापी नदियाँ पश्चिम की ओर बहकर अपने जल को अरब सागर में विसर्जित करती हैं। फ्रेंड्स, इस पठार के दक्षिण भाग में पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट है। पश्चिमी घाट को सह्याद्री कहते हैं, जिसका विस्तार एक समान है। वहीं पूर्वी घाट बीच-बीच में कटा छटा हुआ है। चलिए अब देखते हैं भारत का पांचवा भौतिक स्वरूप, जो है तटीय मैदान एवं द्वीप समूह। पश्चिमी घाट के पश्चिम में और पूर्वी घाट के पूरब में ये तटीय मैदान हैं। पश्चिमी तटीय मैदान पतले हैं, वहीं पूर्वीय तटीय मैदान चौड़े हैं। पश्चिमी तटीय मैदान में कोई बड़ी नदी नहीं है, जबकि पूर्वी तटीय मैदान में महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले डेल्टा का निर्माण करती हैं। पूर्वीय तटीय मैदान की कुछ मुख्य झीलें हैं, जैसे चिलिका, कोल्लरू और पुलिकट। पूर्व की ओर बहने वाली ये नदियाँ डेल्टा का निर्माण करती हैं। ये डेल्टा क्या होता है? समुद्र में मिलने से पहले धरातल के कम ढाल और नदी के वेग में कमी के कारण नदी का जल कई शाखाओं में बंटकर बहने लगता है। यही त्रिभुजाकार भूभाग ही डेल्टा कहलाता है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्रा नदियाँ विश्व के सबसे बड़े डेल्टा सुंदरवन का निर्माण करती हैं। चलिए अब हम भारत के द्वीप समूह के बारे में देख लेते हैं। भारत के दो द्वीप समूह हैं, लक्षद्वीप और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित है। यह मूंगे या कोरल से बना हुआ है। इस द्वीप समूह में अनेक छोटे-छोटे द्वीप हैं। वहीं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। ये द्वीप समूह लक्षद्वीप द्वीप समूह से अपेक्षाकृत कुछ बड़ा है। तो फ्रेंड्स, आज हमने कवर किया CHAPTER-8 भारत का भौतिक स्वरूप। फ्रेंड्स, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बनते हैं। डिटेल में होने की वजह से हमें थोड़ा टाइम लगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस टॉपिक से टेट सीटेट में जितने भी पुराने क्वेश्चंस आए हैं उसका एक सेट लगा लेते हैं।
हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नदी निकलती है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, गंगोत्री ग्लेशियर से। सेकंड क्वेश्चन, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? इसका करेक्ट आंसर है option C, Brahmaputra. Third question, निम्न में से कौन सी प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है? इसका करेक्ट आंसर है option B, cactus. Fourth question, निम्न नदियों में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, सुवर्ण रेखा। फ्रेंड्स, ये नदी झारखंड से होते हुए वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में बहते हुए बे ऑफ बंगाल में गिरती है। अब देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन, निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, जलोढ़ मिट्टी यानी एल्यूवियल सॉइल। सिक्स्थ क्वेश्चन, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, माउंट केटू। इसको गुडविन ऑस्टिन के नाम से भी जानते हैं। अब देखते हैं सेवेंथ क्वेश्चन, गुरुप्रीत पहली बार रेलगाड़ी से नई दिल्ली से चेन्नई गया। अपनी रेलगाड़ी में उसके द्वारा निम्नलिखित में से किस नदी को पार करने की संभावना नहीं है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, गंगा, क्योंकि फ्रेंड्स गंगा उत्तर पूर्व में बहने वाली नदी है। अब देखते हैं एट्थ क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट के बारे में सही कथन चुनिए। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, यह नेपाल का भाग है और इसकी चोटी की ऊंचाई 8848 मीटर है। अब देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट एक भाग है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, नेपाल का। टेंथ क्वेश्चन, भारत के निम्न में से किस राज्य में सुंदरवन पाए जाते हैं? इसका आंसर है option D, Paschim Bengal. Eleventh question, विश्व में सर्वाधिक अवसाद ढोने वाली नदी है। इसका आंसर है option C, Brahmaputra. Twelfth question, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे लंबी नदी है? फ्रेंड्स, दिए हुए ऑप्शन में से करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, गोदावरी। इसे दक्षिण की गंगा भी कहते हैं। अब देखते हैं थर्टींथ क्वेश्चन, जलोढ़ मिट्टी कहाँ मिलती है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, गंगा जमुना मैदान। फोर्टींथ क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, ब्रह्मपुत्र, क्योंकि इसका उद्गम स्थल मानसरोवर है जो कि तिब्बत में पड़ता है। फिफ्टींथ क्वेश्चन, किसी नदी और उसके सहायकों द्वारा अपवाह क्षेत्र कहलाता है। इसका आंसर है ऑप्शन ए, नदी घाटी। अब देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित स्थल रूपों में से किसमें खनिज निक्षेपण की प्रचुरता पाई जाती है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, पठार।
तो फ्रेंड्स, हमने इस चैप्टर से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस भी देख लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारे वीडियोस मिलते रहें। Thanks for watching.